Aghori veer sadhana anubhav. सभी तंत्र जिज्ञासु जनों को मेरा प्रणाम। ये साधना मैंने खुद की हुई है। वैसे तो कई साधनाएं मैंने की, लेकिन ये साधना का अनुभव अद्भुत रहा है। सभी साधनाओं में ये मेरे को सबसे ज्यादा ताकतवर साधना लगी। पिछले साल ये साधना मैंने एक पुस्तक से प्राप्त की, लेकिन उसे देखकर ही मैं समझ गया वो मंत्र अधूरा था। और फिर मैंने आपने गुरुजी से बात की, उन्होंने मुझे बताया तो मैं हैरान हुआ। उसमें गुरुजी ने पल्लव जोड़ दिया एवं मुझे गुरुदेव ने साधना करने को बोला। मैंने वो साधना शुरू कर दी एवं मुझे दो सरे ही दिन से अपनी साथ कुछ होने का अनुभव हुआ। जब मैं वो जाप करता था तो एक बूढ़ा साधु जो कि हाथ में त्रिशूल एवं एक कंधे पर एक गंदा सा थैला टांग कर रखता था, अक्सर जप करते हुए मुझे दिखाई देता था। ये क्रम और आगे बढ़ रहा था कि अचानक रात्रि को सोते समय डरावने सपने आने लगे। उसमें एक नहीं कई बुढ़े साधुओं ने मेरा जिन हराम कर दिया था। लगातार वही बात हो रही थी, यह साधना छोड़कर भाग जाओ, छोड़ दो इसे। लेकिन मेरे गुरुजी ने मुझे कहा था कि यह साधना बहुत उग्र है, इसे बीच में मत छोड़ना वरना अंजाम ठीक नहीं होगा। इसलिए मैं इस साधना को लगातार करता गया। एक दिन तो हद ही हो गई, सामग्री खरीदने के लिए पाँच रुपए भी नहीं बचे थे। मेरे फोन का रिचार्ज भी खत्म, जेब में पैसा नहीं और बाइक में पेट्रोल भी खत्म। मुझे हाथों हाथ कुछ नहीं सूझ रहा था। ऐसा लग रहा था कि आज मेरी साधना खंडित होकर रहेगी। अचानक मेरा बेटा खेलने के लिए गली के बच्चों के साथ कुछ खेलते खेलते भागते हुए मेरे पास आया। पाँच सौ रुपए का नोट पकड़ाकर बोला, पापा जी ये पैसे आपके कोई दोस्त देकर गए हैं और बोले कि अपना काम पूरा करो। ये साधना मैंने इक्कीस दिनों की की थी। उस दिन साधना का उन्नीसवां दिन था। मैं हैरान हो गया था कि किसी को भी पता नहीं था इस साधना का फिर पैसे। खैर मैंने वो पैसे से सामग्री ले ली और साधना संपन्नता की तरफ बढ़ने लगा कि अचानक अंतिम दिन एक तांत्रिक बाबा जो मेरे दोस्त के जानकर थे आ गए और मेरे पास टिक गए और जाने का नाम नहीं ले रहे थे। और मैं इस सोच में पड़ा हुआ था कि यह बाबा जाए तो मैं अपना पाठ शुरू करूं। अचानक उस बाबा का कोई चेला उन्हें ढूंढता हुआ आ गया और उसके बाद वो उनको अपने घर ले गया तो मैंने अपना पाठ किया। वो परीक्षा की रात थी। ये जो अघोरी की क्रिया थी वो मैं रोज रात्रि को करता था और पाठ के बाद सामान लेकर जाता था। उसमें बकरे के कलेजी होती थी, उसे मुझसे नजर बचाकर कुत्ता ले जा रहा था। लेकिन मेरी किस्मत अच्छी थी कि एक अनजान काले रंग का भयंकर रूप धारण किए हुए एक दूसरा कुत्ता उसको झपटा। फिर क्या था, कुत्ते ने अभी पॉलीथीन फाड़ा नहीं था। ये देखकर मेरी जान में जान आई और उस अनुष्ठान को संपूर्ण किया।
ये अनुभव मैंने आपसे इसलिए साझा किया है कि अगर इंसान सच्चे मन से संकल्प कर ले कुछ करने के लिए तो ईश्वर भी साथ देता है। परीक्षा की घड़ी में गुरु मौन धारण करके रहता है।